हालो दोस्तों, आज की चर्चा एडवर्प्स ओफ प्लेस के बाले में, एडवर्प्स ओफ प्लेस अर्थात वे एडवर्प जो यह बताते हैं कि कोई क्रिया किस इस्थान पर हुई, कहां हुई, उसके होने का इस्थान क्या था? इसे हम निमनख्यत रूपों में देख सकते हैं, अवे, एव्रिवेर, हेर, नोवेर, सम्वेर, दैर, एट्सेक्टर, किंतु इनकी संख्यायत नहीं नहीं होती, ऐसे कोई भी शब्द, वो नाउन भी हो सकते हैं, प्रोनाउन भी हो सकते हैं या कोई फ्रेज हो सकता है जो क्रिया के होने के स्थान को निर्धारिद करे उन्हें हम adverbs of place के रूप में रख सकते हैं सामिल कर सकते हैं आईए, अब इनके प्रियोग के चर्चा करते हैं यदि वाक्य में कोई object नहों तो इनकी position वर्व के ठीक बाद होती है उदारन के लिए, she went away, वह चली गई he lives abroad, वह बिदेश में रहता है abroad का मतलब देश से बाहर रहना bill is upstairs, बिल छट पर है upstairs मतलब छट पर केंटू, यदि verb के बाद object आया हो या verb object के साथ कोई position आया हो तब इनकी position object के बाद ही होती है जैसे, she sent him away I looked for it everywhere पहले बाग में देखिए, अवे की position object के बाद है दूसरे वाक्य में preposition प्लस object आया है उसके बाद है adverb phrases भी इसी नियम का पान करते है adverb phrases से तात पर है preposition प्लस noun, pronoun या कोई unadverb उदहानों से आप समझ सकते हैं the parrot sat on a perch पर्च का मतलब छट जा कोई भी प्लेश जहां ठहरा जाए रुका जाए he stood in the doorway he lives near me यहां पर on a perch in the doorway, near me adverb phrases है क्योंकि यह phrase अपने पहले आने वाली verbs sat, stood और lives की विशेशता बता रहे है somewhere, anywhere का प्रियोब करते समय हमें उन्ही नियमों का पान करना चाहिए जो हम some अथवा any के लिए करते हैं कहने का ताथ पर है कि somewhere का प्रियोब affirmative sentences में anywhere का प्रियोब negative sentences में यदि interrogative sentence हो तो हम अर्थ के अनुसार इन में से किसी का भी प्रियोब कर सकते हैं उदहान से आप इसे असानी समझ सकते हैं I have seen that man somewhere यह affirmative sentence है I can't see my keys anywhere यह negative sentence है लेकि नीचे के दोबा के देखिए Are you going anywhere? यह ordinary question है सामने वाला पूछ रहा है कि तुम कहीं जा रहे हो क्या Are you going somewhere? इसका मतलब है मुझे ऐसा लगता है कि तुम जा रहे हो I assume that you are Nowhere का प्रियोग भी हम इस position में कर सकते हैं जब इसका अर्थ होता है To get nowhere अर्थार To make no progress कोई भी प्रगती या कोई उपलब्धी हासिल न करना इस sense में जब प्रियोग होता है जैसे Threatening people will get you nowhere इसका अर्थ है कि you will gain no advantage by threatening people लोगों को धमका कर आप कोई भी लाब नहीं पाएंगे इसका प्रियोग हम short answers में भी कर सकते हैं जैसे Where are you going? उत्तर Nowhere It means I am not going anywhere Formal English में इसका प्रियोग हम front position में अर्थाथ sentence के beginning में भी कर सकते हैं लेकिन तब inversion लागू होता है Inversion के विशय में हम लोग आगे विस्तार से चर्चा करेंगे आप इसो दाहार से फिलहाल समझें Nowhere will you find better roses than this इससे अच्छे गुलाब कहीं और आप नहीं पाएंगे यहां देखिए Nowhere के ठीक बात विल वर्व आई है जब वर्व सब्जिक्ट से पहले आती है तो इस अवस्थाप हम inversion कहते हैं आगे इसकी चर्चा हम लोग विस्तार से करेंगे किसी अन्यसेशन में Here there का प्रियोग करते समय ध्यान रखना है कि इनकी पोजीशन Beaver Come तरथा Go plus noun के बाद हो सकता है जैसे Here is Tom There is Radha Here comes the train There goes our bus यहां आपको इस बात का ध्यान रखना है कि Tom is here, Radha is there भी हम कह सकते हैं किन्तो इन दोनों में अंतर आप नीचे को दाहन से समझ सकते हैं Tom is here का मतलब है कि he is in the room or in the town or at this place वो इस समेश जगह पर उपस्तित है Here is Tom का मतलब है We have just found him वो देखो Tom वहां रहा हमने उसे खोज लिया है हमने उसे पा लिया है इसी प्रकार Tom comes here इसका अर्थ है It is his habit to come to this place अर्थात यहां वह अक्सर आता रहता है आदतन Here comes Tom इसका मतलब है He is arriving वो देखो Tom आ रहा है या he has just arrived अभी अभी तो Tom आया है लेकिन एक चीज़ ध्यान रखें यदि सब्जिक्ट नाउन के बदले प्रोनाउन हो तो यह पोजिशन बदल जाती है तब सब्जिक्ट वर्ब से पहले आता है There he is Here I am Here it comes देखें यहां पर अब वर्ब बाद में चली गई और प्रोनाउन्स पहले आ गए आप इन्हें There is he Here am I Here comes it न लिखेंगे न बोलेंगे इसका ध्यान रखें अब जरा इन शब्दों पे ध्यान दें Away Down In Off Out Over Round Up Etc यह एड़ वर्ब्स ऐसे वाक्यों के पहले अथात Beginning में Front Position में आ सकते हैं जिन में Verbs of Motion प्लस Noun का प्रयोग हुआ हो Verbs of Motion means जिन से गती का बोध होता हो जैसे Away went the runners यहां देखिए Away के बाद went आया है Go का past जाना उसके बाद runners नाउन आया है Down fell a dozen apples दर्जनों से भर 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 गिर पड़े फिर देखिए Down के बाद fell करी आई है जो motion को बता रही है Round and round flew the plane गोल गोल चक्कर लगाते हुए जहाज उड़ा था या उड़ा यहाँ पर देखिए Flow आया है जिससे गती का बोध हो रहा है लेकिन यहाँ भी ध्यान रखें कि यहाँ बात तभी लाग होगी जब subject noun होगा जैसे ही subject pronoun होगा तो position बदल जाएगी उड़ार देखिए away they went आप देखिए subject पहले आ रहा है round and round it flew फिर देखिए it पहले आया आप इन्हें away went they नहीं कहेंगे round and round flew it नहीं कहेंगे एक और बात का ध्यान रखें written English literary English में हम adverb phrases को भी front position में रख सकते हैं अब मैं जिन उदहानों को बताने जा रहा हूँ यह थोड़े जटिल लगेंगे आपको क्योंकि यह literary है written English में इनका प्रियोग किया जाता है आप इन्हें ध्यान से देखें उदहानों को देखें और समझें क्योंकि यह होता है आपको जानना होगा कि English में ऐसा लिखा बोला जाता है यहाँ पर ध्यान दखें कि जब यह adverb phrases आते हैं शुरू में तो इनकी ठीक बात जो वर्व आती है उससे या तो किसी position का बोध होता है या तो motion का या तो कुछ अन चीजों का live, die, etc. उदहान देखिए from the rafters hung strings of onion गाउं में छज्जा लगाते हैं जिसमें आप लौकी कद्व आदी लटका के फ़लने के लिए छोड़ देते हैं तो onions मने प्याज की लताएं लटक रही थे rafter से, जहम्रे से ठीक है? आप देखो from the rafters यहाँ पर phrase है जिसके ठीक बाद hung आया है जो position की बात कर रहा है in the doorway stood a man with a gun दरवाजे पर एक ब्यक्ति बंदूख लेकर खड़ा था फिर देखे, in the doorway phrase है ठीक है? जिससे position का बोध हो रहा है उसके बाद stood, खड़ा होना वरवार ही है जो position बता रही है perch beside him phrase है, उसके बाद set वरवाई है जो position को बता रही है over the wall came a share of stones दिवाल के उस पार से पत्थरों की बाचार आई यहाँ पर on the wall phrase है, उसके बाद came वरवाई है, जो की motion की बात कर रही है हम इन वाक्यों को participle का प्रियो करके इस प्रकार भी लिख सकते हैं standing in the doorway was a man with a gun जाध्यान से देखे sentences की बनावाद थोड़ी typical हैं लेकिन मज़ेदार हैं sitting on a perch beside him was a blue parrot इन सभी वाक्यों को पढ़के आप थोड़ा परिशान हुए होंगे मैंने पहले ही चर्चा की कि इन सब में inversion का नियम लागू हुआ है inversion अठाथ subject verb की position को बदल देना किसी session में हम inversion पर चर्चा करेंगे आप ये समझें कि इन सभी वाक्यों को सीधा करके लिखा जाए तो हम कह सकते हैं कि a man with a gun was standing in the doorway हम कह सकते हैं कि a blue parrot was sitting on a perch beside him ये सीधे वाक्य हैं इन ही को हम यहाँ inversion करके लिख रहे हैं तो इस तरह से आज हमने adverbs of place की बात की आप इन को समझें और इसका आलाब उठाएं आगे के session में कुछ और adverbs की चर्चा होंगी थेंक्यू